दोस्तों, इस समय ट्विटर पर एक अजीबोगरीब तमाशा चल रहा है। मैंने काफ़ी देर से ये नोटिस किया है कि बहुत सारे लोग जो हैं वो SSR की बहन Priyanka Singh को बेवजह टारगेट कर रहे हैं। बहुत सारे लोग उनके बारे में बहुत कुछ लिख रहे हैं। पहली बात यहाँ पर यह है कि अगर आप SSRian हैं, अगर आप SSR के जस्टिस के लिए लड़ते रहे हैं, तो आपने किसी पर कोई एहसान नहीं किया है। आप इस सोसाइटी का हिस्सा हैं। इस सोसाइटी में एक अपराध होता है, उसको न्याय नहीं मिलता है, तो एज अ सोसाइटी मेंबर, एक भारत के नागरिक होने के तौर पर आपका हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हम उस पर सवाल पूछें। पहली बात। दूसरी बात, आप जिन्हें SSR के बारे में कोई जानकारी नहीं, आप कभी SSR से मिले नहीं, उनके परिवार के लोगों से नहीं मिले, आपको कोई हक नहीं बनता कि आप एक ऐसे परिवार पर आक्षेप लगाएँ जिन्होंने अपना जवान बेटा खो दिया हो और जिसकी जांच अभी तक सिर्फ चल ही रही हो, रिपोर्ट ना आई हो। अगर आपने SSR के जस्टिस के लिए आवाज़ उठाई तो मैं रिपीट कर रहा हूं अपने शब्दों को कि आपने किसी पर कोई एहसान नहीं किया है। समाज में रहने पर यह आपका कर्तव्य बनता है, यह आपकी ड्यूटी बनती है कि अगर आपके आसपास कुछ गलत होता है तो आप उसके लिए आवाज़ उठाएं। ईश्वर न करे, जो सुशांत के घर में हुआ वो किसी के भी घर में हो सकता था, तो क्या हम सब शांत बैठे रहेंगे? इसी बात को ध्यान में रखते हुए जो समझदार लोग हैं वो इस लड़ाई में आगे आए थे कि जैसा इस घर में हुआ है ऐसा कहीं किसी और के साथ ना हो। यही हम रिलेट करते हैं, तभी हम अपनी बात रखते हैं, क्योंकि हम हमेशा इस बात को सपोर्ट करते रहे हैं कि जो अपराध होता है वो पूरे समाज के साथ होता है, किसी एक घर के साथ नहीं होता, क्योंकि आप ये नहीं कह सकते कि इनके घर में हो गया मेरे घर में नहीं हो सकता। इसीलिए आवाज़ साथ में उठाई गई थी। अब कुछ लोग जिनके पास कोई काम नहीं है वो परिवार के लोगों पर ही आक्षेप लगा रहे हैं। आप क्या जानते हैं उस परिवार के बारे में, आप कितना मिलते रहे हैं, और अगर आपको सीबीआई से ज़्यादा इंफॉर्मेशन है तो आपने अभी तक ये केस सॉल्व कर लिया होता। और अगर आप इस बात पर घमंड करते हैं इस बात का कि आपने इस लड़ाई में बहुत बढ़ चढ़ कर आपने भूमिका अदा की, तो मैं आपको फिर से बता दूं कि आपने किसी पर कोई एहसान नहीं किया, ये आपका फ़र्ज था। ये हर अपराध के वक्त इस देश में होना चाहिए था। हमने इस केस से यही सीखा है, एकमात्र यही सीख है कि जैसे इस अपराध के वक्त पूरा देश और पूरी दुनिया में रहने वाले भारतीय एक हो गए थे और सबने मिलकर सवाल पूछा था और सबने कहा था मिलकर कि इस पर न्याय होना चाहिए, ऐसा अगर हर अपराध के वक्त होता तो इस दुनिया से, इस देश से अपराध कब के ख़त्म हो गए होते। लेकिन आपने कभी ऐसा किया नहीं। ये एक पहला मौका था जिस पर पूरा देश इकट्ठा हुआ और आज अगर आप उसी परिवार पर आक्षेप करते हैं, उसी परिवार पर आरोप लगाते हैं, उसी परिवार को निशाना बनाते हैं, तो क्या आप सच में इंसाफ चाहते हैं?
मैं सीधे तौर पर ऐसे लोगों से पूछना चाहता हूं, और बहुत से लोग मेरे मंच से जुड़े हुए भी होंगे, मैं उनको सीधे तौर पर यह कहना चाहता हूं कि एक परिवार जिसने अपना बच्चा खो दिया, बेटा खो दिया, भाई खो दिया, आप उस पर आरोप लगाते वक्त आपके अंदर शर्म नाम की चीज है या नहीं है? ये मेरा सीधा सवाल है उन लोगों से। और अगर आप इस बात को दोहराते हैं कि हमने जस्टिस के लिए फाइट किया, तो आपको हर जस्टिस के लिए फाइट करना ही चाहिए, ये फर्ज बनता है, ऐसा होना ही चाहिए। यही एक सही पढ़े लिखे सभ्य समाज की पहचान है कि अगर आपके घर के आसपास कोई गंदगी होगी, किसी भी तरीके का अपराध होगा, कुछ भी होगा, तो आप उस पर अपनी आवाज़ रेज करते हैं। वो सिखाने बताने को ही नहीं आता है। अगर आप एक अच्छा काम करते रहे हैं तो उसको सही तरीके से करते रहिए। यहाँ पर पार्टी पॉलिटिक्स मत खेलिए। और भी बहुत से लोग हैं जो सिर्फ इसी मुद्दे को बार-बार यूट्यूब पर आकर कहते हैं और अपना एक अलग तरह का उन्होंने काम शुरू किया हुआ है। मैं सीधे तौर पर आप लोगों से एक बात रिक्वेस्ट भी करना चाहता हूं और समझाना भी चाहता हूं कि इस वक्त ज़रूरत इस बात की है कि जितने लोग जस्टिस चाहते हैं, जिसमें परिवार भी है और आप लोग भी हैं, आप एक जगह पर एक साथ खड़े रहिए। अगर आप आपस में इस तरह से एक दूसरे पर छींटाकशी करेंगे, एक दूसरे पर आरोप लगाएंगे, एक दूसरे के खिलाफ खड़े हो जाएंगे, तो आप जानते हैं कि इसमें ऐसा करने से न तो न्याय जल्दी मिलेगा, बल्कि आप दूसरे पक्ष को और बलवान कर देंगे। समझदारी किसमें है आप जानते हैं, क्या करना है ये भी आप जानते हैं। उम्मीद है कि इस तरह की प्रैक्टिसेस बंद होंगी। मैंने एक ट्वीट देखा जिसमें प्रियंका जी ने लिखा था कि मैं Legal Action लूंगी। उनको Legal Action लेना ही पड़ेगा। अगर इस तरह से उन्हें ट्रोल किया जाएगा, इस तरह से परेशान किया जाएगा, एक तो कोई व्यक्ति पहले ही परेशान है और आप उसको इस तरह से ट्रोल कर रहे हैं, आप उसे बार-बार कुछ साबित करने के लिए कह रहे हैं। कौन होते हैं आप? कौन होते हैं आप एक परिवार को यह कहने के लिए कि आप साबित कीजिए? पहले आप साबित कीजिए। आप तो कभी मिले नहीं SSR से, ना उनके परिवार से, तो फिर तो इसलिए अपनी समझदारी से काम लीजिए, इससे पहले कि आप इस पूरे मामले को किसी और ही दिशा में ले जाएं और फिर आप ये दावा भी नहीं कर पाएंगे कि SSR के जस्टिस के लिए हमने ये किया था, क्योंकि आप ये मूर्खता वाला काम भी कर रहे हैं। उम्मीद है मेरी बात समझ आ रही होगी।